Patra Chawl जमीन घोटाले मामले में sanjay raut की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। बीते दिन उन्हें हिरासत में लिया गया था तो अब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन अब कांग्रेस ने भी साफ कर दिया है कि इस लड़ाई में sanjay raut अकेले नहीं हैं। तो आज क्या कुछ होने के आसार हैं, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। महाराष्ट्र का माहौल एक बार फिर गर्मा गया है। पात्रा चौल भूमि घोटाले मामले में शिवसेना सांसद की गिरफ्तारी के बाद आज उनकी पीएमएलए स्पेशल कोर्ट में पेशी है। ऐसे में आज फिर महाराष्ट्र में हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिल सकता है, क्योंकि राउत समर्थक ईडी और बीजेपी के खिलाफ अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं। शिवसेना नेता sanjay raut की गिरफ्तारी को लेकर उनके समर्थक लगातार विरोध जता रहे हैं और इस गिरफ्तारी को लेकर पूरी mumbai में विरोध प्रदर्शन करने की योजना बनाई है, जिसको देखते हुए केंद्रीय जांच एजेंसी के दफ्तर पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आसपास बैरिकेड्स लगाए गए हैं। इतना ही नहीं, अब इस पूरे मामले में राउत को कांग्रेस का समर्थन भी मिल चुका है। कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि वो राउत के साथ हैं। इसके अलावा आज इस मुद्दे को सदन में भी उठाने की तैयारी विपक्ष ने कर ली है। पार्टी सांसद प्रियंका चतुर्वेदी सदन में चर्चा के लिए मुद्दा उठा सकती हैं। उन्होंने जांच एजेंसियों के इस्तेमाल पर चर्चा की मांग की है। गौरतलब है कि विपक्ष हमेशा से सरकार पर जांच एजेंसियों को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करने का आरोप लगाता रहा है। विपक्ष का कहना है कि सरकार उसके खिलाफ उठने वाली आवाज को दबाने के लिए जांच एजेंसियों का इस्तेमाल करती है और इसलिए जांच एजेंसियों के निशाने पर सिर्फ विरोधी दल ही रहते हैं। लेकिन विपक्ष सरकार की इस कार्रवाई का अब पूरी तरह से विरोध कर रहा है और एकजुट होकर इसके खिलाफ आवाज उठा रहा है। ऐसे में अब sanjay raut को भी विपक्ष का समर्थन मिलता नजर आ रहा है। इतना ही नहीं, ईडी की इस अचानक कार्रवाई के बाद से कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं। क्या ये मामला राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के विवादित बयान से मचे हंगामे को दबाने के लिए उठाया गया है? अब इसके पीछे क्या है वजह, ये बता पाना तो अभी मुश्किल है, लेकिन फिलहाल जिस तरह से जांच एजेंसियों के निशाने पर लगातार विरोधी दल आ रहे हैं, उसने विपक्ष का गुस्सा बढ़ा दिया है। DB LIVE की रिपोर्ट।